हेलो दोस्तों, अब तक आपने कटहल की सब्ज़ी तो खूब खाई होगी, लेकिन क्या आपने कभी कटहल के बीज की सब्ज़ी का नाम सुना है? तो आइए दोस्तों, आज हम बनाते हैं कटहल के बीज की सब्ज़ी।
प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ।
जब कटहल पक जाता है तो उसके अंदर से बीज निकलते हैं। हम आज उसी कटहल के बीज की सब्ज़ी बनाने वाले हैं। सबसे पहले कटहल के बीज के टू पीस करके उसको छील लीजिए। उसको छील लेने से उसके ऊपर छिलका जो टाइट रहता है, जो पकाने पर भी गलता नहीं है, वो हट जाएगा। छील लेने के बाद कटहल के बीज को दो से तीन बार पानी में बहुत अच्छे से धो लें, ताकि उसके अंदर से जो भी हल्की सी स्मेल आती है वह भी निकल जाए। इसके बाद एक पैन में मस्टर्ड ऑयल डाल करके उसको मीडियम गैस पर रख दीजिए। जब ऑयल गर्म हो जाए तब आप उसमें कटहल के बीज को डाल दीजिए। लगातार चलाते हुए इसको दो तीन मिनट तक फ्राई कीजिए। उसके बाद एक टीस्पून नमक इसमें डाल दीजिए, जिससे कि नमक इसके बीज के अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाएगा, जिससे कि हमको उसके अंदर तक का अच्छा स्वाद मिलेगा। इसके बाद इसे पाँच मिनट के लिए ढक करके रख दीजिए। तब तक हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। दो बड़े प्याज काट लें, एक इंच अदरक, दो से तीन हरी मिर्च, थोड़ा सा लहसुन। इन सभी को आप मिक्सर जार में डाल करके ग्राइंड कर लीजिए। बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीसना है, हल्का दरदराए तक ही पीसें। हरी मिर्च को ना पीसें। अब हमारे पास प्याज, लहसुन और अदरक का पेस्ट तैयार है। अब पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम पैन पे से ढक्कन हटा करके देखेंगे।
अब कटहल के बीज फ्राई हो चुके हैं और हल्के हल्के गल भी चुके हैं। आप इन्हें एक दो मिनट के लिए और फ्राई कीजिए। उसके बाद किसी प्लेट में इनको निकाल लीजिए। अब पैन में थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल और डाल दीजिए। मस्टर्ड ऑयल गर्म हो जाए तब उसमें मस्टर्ड सीड्स, जिसे हम राई भी कहते हैं, वो डाल दीजिए। थोड़ी सी हींग, तेज़पत्ता, हरी मिर्च जो हमने काट के रखी हुई थी, उनको डालकर एक से दो मिनट फ्राई कीजिए। उसके बाद प्याज का पेस्ट जो बना के रखा हुआ था, उसको डाल दें। जब प्याज का पेस्ट हमारा उबाल आने लगे, उसमें नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, तीखा चाहिए तो ज़्यादा भी मिला सकते हैं, एक छोटा चम्मच काला नमक, एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर डाल करके इसे तब तक भूनें जब तक कि मसाला कढ़ाई को ना छोड़ने लगे और उसमें से ऑयल अलग ना हो जाए। अब हमारा मसाला भून कर के तैयार है। अब हम मिलाते हैं इसमें अपना सीक्रेट टमाटो केचप। दो बड़ा चम्मच टमाटो केचप इस भुने हुए मसाले में डाल दें और इसे दो मिनट तक लगातार चलाते हुए भूनें। अब आप इसमें गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। अब हमारा मसाला लगभग भुन चुका है। अब इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। भुने हुए मसाले में कटहल के बीज जो हमने पहले ही फ्राई करके रखे हुए हैं, उन्हें डाल देना है और मध्यम आंच पे लगातार चलाते हुए मिला लें। उसके बाद उसे पाँच मिनट के लिए ढक कर के रख दें, जिससे कि बीज ठीक से गल जाएँ, क्योंकि बीज गलने में काफ़ी टाइम लेते हैं। उसके बाद उसमें आधा नींबू मिला दें और कसूरी मेथी भी मिला दें। इसको एक बार फिर से ठीक से मिलाएँ, जिससे कि कसूरी मेथी और नींबू ठीक से मिल जाए। उसके बाद आप इस किसी बाउल में इसकी सूखी सब्ज़ी निकाल सकते हैं और आप इसकी गीली सब्ज़ी बनाना चाहें तो इसमें एक से डेढ़ गिलास पानी मिला दें, जिससे कि इसकी हार्ड ग्रेवी बन सके। पानी मिला लेने के बाद इसको दो से तीन उबाल आने तक के लिए ढक कर के रख दें। अब कटहल के बीज की सब्ज़ी बिल्कुल बन कर के तैयार है। हमारे पास तरी वाली और बिना तरी वाली दोनों तरह की कटहल के बीज की सब्ज़ी बन चुकी है। अब आप इसको टेस्ट करके देखिए, कटहल के बीज की सब्ज़ी जिसमें बादाम का जायका आएगा। एक बार ज़रूर बनाइए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।
गुड बाय मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।